Hey what's up guys, Anuj here and welcome to the DSA course। और आज की वीडियो में हम क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं स्टैक के ऊपर। अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि find maximum area in a histogram. आपको बेसिकली एक histogram दे रखा है इस टाइप का कुछ ग्राफ, और आपको बताना है इस ग्राफ के अंदर मैक्सिमम एरिया वाला rectangle कौन सा है। ठीक है, काफी फेमस क्वेश्चन है यार, इंटरव्यूज के अंदर बहुत बार आता है और टेस्ट के अंदर भी काफी बार आता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन देखते हैं जरा किस तरीके से हो रहा है। यहाँ पर आप देख रहे हो ये सिक्स बाय टू का एक rectangle बन रहा है, इसलिए इसका आंसर इसका ट्वेल्व है। या हाइट इसकी टू है और ये लेंथ इसकी यहाँ से यहाँ तक सिक्स है, तो इसीलिए यहाँ पर ट्वेल्व है। इसके अलावा और भी मल्टीपल रेक्टेंगल्स इसके अंदर बन रहे हैं, राइट। एक ये भी बन रहा है, आप देखो, ठीक है, ये फाइव बाय टू का एक rectangle बन रहा है इसके अंदर, लेकिन फाइव बाय टू से आपका आता है एरिया टेन, यहाँ से आपको मिल रहा है ट्वेल्व, इसलिए ट्वेल्व आंसर है। एक और बन रहा है इसके अंदर, देखो थ्री बाय थ्री का, ये थ्री बाय थ्री का भी बन रहा है इसके अंदर, लेकिन थ्री बाय थ्री से आपका निकलेगा नाइन। इस तरीके से मल्टीपल बन रहा है इसके अंदर, आप देख रहे हो ये भी बन रहा है एक। तो इस तरीके से मल्टीपल इसके अंदर रेक्टेंगल्स बन रहे हैं, लेकिन आपको बताना है कि ऐसा rectangle जिसका एरिया सबसे ज्यादा है, तो वो सिर्फ ये वाला rectangle है यार, ये वाला, ठीक है, जिसकी हाइट टू है और जिसकी लेंथ सिक्स है यहाँ से यहाँ तक, और उसका एरिया है ट्वेल्व, इसीलिए इसका आंसर ट्वेल्व है। तो आपको ट्वेल्व प्रिंट करना है, ट्वेल्व रिटर्न करना है। जरा कैसे करोगे ये सोचो, ठीक है। बहुत ही अच्छा लॉजिक इसके अंदर लगने वाला है। स्टैक का यूज कर रहे होंगे इसके अंदर भी हम अगेन, क्योंकि स्टैक ही कर रहे हैं। और आप देखोगे कि किस तरीके से मल्टीपल क्वेश्चंस जो स्टैक के अंदर बन रहे होते हैं उनके अंदर एक पैटर्न होता है, वो पैटर्न आज की वीडियो में समझ में आ जाएगा आपको। और स्टैक से होने वाले क्वेश्चंस का फंडा क्या होता है वो भी आपके सामने धीरे धीरे करके अनकवर होने लग जाएगा। तो इस वाले क्वेश्चन के अंदर हमें हाइट को देखना है बेसिकली, कि इस पर्टिकुलर हाइट के लिए हम कितना दूर तक जा सकते हैं लेफ्ट साइड और राइट साइड। जैसे यहाँ पर हमने देखा टू हाइट के लिए हम यहाँ तक आ सकते हैं, यहाँ पे आ सकते हैं, यहाँ पे आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पर नहीं आ सकते क्योंकि टू से छोटा एलिमेंट है। और इस टू हाइट के लिए यहाँ पर आ सकते हैं, यहाँ पर आ सकते हैं। तो इस टू हाइट के लिए हमें पता चल गया कि इतनी दूरी तक हम ट्राई कर सकते हैं, ठीक है, छः छः लेंथ हम ट्रैवल कर सकते हैं, छः डिस्टेंस, तो छः बाय टू आपका ट्वेल्व आ जाता है। सिमिलरली अगर किसी और एलिमेंट के लिए चला के देखें, सपोज करो इस थ्री के लिए चला के देखते हैं, तो थ्री के लिए हम कितना लेफ्ट और राइट साइड में जा सकते हैं जहाँ पर ये थ्री इंक्लूडेड हो। तो थ्री के लिए हम आगे जा सकते हैं, नहीं आगे नहीं जा सकते क्योंकि आगे थ्री से छोटा एलिमेंट है। लेफ्ट साइड में कहाँ आ सकते हैं, यहाँ आ सकते हैं और यहाँ आ सकते हैं, इससे यहाँ नहीं आ सकते लेकिन, ठीक है। तो थ्री के लिए हम सिर्फ ये, ये डिस्टेंस में मिल रहा है, तो थ्री बाय थ्री नाइन। तो इस तरीके से आप सोच सकते हो कि हर एक एलिमेंट के लिए मैं जाऊंगा और मैं चेक करूंगा कि इस एलिमेंट की अगर हाइट है तो इससे मैं कितना यूनिट डिस्टेंस ट्रैवल कर सकता हूं, उससे मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा इस हाइट को, और वो मेरा इस हाइट से निकलने वाला एरिया आने वाला है। फिर ऐसे करके मैं सभी हाइट से निकलने वाला एरिया बता दूंगा और मेरा मैक्सिमम एरिया आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं फंडा तो समझ में आ गया, लेकिन इसे हम कोड किस तरीके से कर सकते हैं। तो फंडा बहुत ही सिंपल है। इसको कोड करना तो यार एक तरीका जो है वो हमारे दिमाग में जो आ रहा है एकदम ब्रूट फोर्स तरीका, वो क्या हो सकता है कि किसी भी एलिमेंट को पकड़ो, सपोज करो इस एलिमेंट को पकड़ लिया मैंने, तो पहले तो सभी एलिमेंट पर ट्रेवर्स करना है, एक ट्रेवर्सल तो हमने किया ही था हर एक एलिमेंट के लिए, तो एक फॉर लूप तो इसके लिए बना देते हैं। और इस वाले फॉर लूप के अंदर क्या करेंगे, किसी भी एलिमेंट को पकड़ेंगे, ए आई एलिमेंट को पकड़ा हमने, और उसके लिए हम एक लेफ्ट बनाएंगे कि लेफ्ट में कितना दूर तक जा सकते हैं, और उसके लिए एक राइट बनाएंगे कि राइट में कितना दूर तक जा सकते हैं, और लेफ्ट और राइट की वैल्यू फाइंड करेंगे। लेफ्ट और राइट की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे कि हम एक लूप चलाएंगे यहाँ पर।
तो जब तक हमें मिल रहा है लेफ्ट के अंदर बड़ा एलिमेंट मिल रहा है, करंट एलिमेंट से बड़ा एलिमेंट लेफ्ट साइड में मिलते आ रहा है, तब तक हम लेफ्ट माइनस माइनस करते चलेंगे। सिमिलरली राइट वाली साइड के लिए भी करेंगे यार, हमें यहाँ पर लेफ्ट और राइट के इंडेक्स मिल जाएंगे। उसके बाद फिर हमें कुछ नहीं करना, एरिया जो होगा हमारा वो होगा right minus left multiply by A I. तो यहाँ पर आपका माइनस वन आएगा। एक छोटा सा अपडेट मैंने किया कि यहाँ पर माइनस वन आएगा। तो इस तरीके से आप लोगों का मैक्सिमम एरिया निकल सकता है। और इसके अगर हम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें तो आप देख रहे हो हर एक के लिए हम एक और लूप चला रहे हैं अंदर, जो कि आपका लेफ्ट और राइट साइड दोनों साइड चल रहा है, ठीक है। तो ये एक ही लूप है, ये दो अलग अलग नेस्टेड लूप नहीं है, ये एक ही लूप है, इसके अंदर दो लूप्स बना रखे हैं बेसिकली मैंने। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो यहाँ से आ रही है वो आ रही है बिग ऑफ एन स्क्वायर। तो ये इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आ रही है, लेकिन इससे बेटर कॉम्प्लेक्सिटी में अभी हम इसे कर सकते हैं, ठीक है। इसको हम बिग ऑफ एन स्क्वायर से बिग ऑफ एन में कर सकते हैं यूजिंग स्टैक। तो इस वीडियो से पहले के पहले वाली वीडियो के अंदर हमने क्वेश्चन सॉल्व किया था, आपको याद होगा, which was previous smaller element, है ना, और प्रीवियस स्मॉलर एलिमेंट और नेक्स्ट स्मॉलर एलिमेंट सब हमने देखा था उसके अंदर। वही वाले टाइप का क्वेश्चन आपको नहीं दिख रहा है ये वाला, कि हर एक एलिमेंट के लिए हमें पता लगाना है कि इससे छोटा वाला एलिमेंट कौन सा है। तो इससे छोटा वाला एलिमेंट यहाँ पर है, तो इससे छोटा वाला एलिमेंट हमें पता लगाना है हर एक एलिमेंट के लिए। सिमिलरली इससे छोटा वाला एलिमेंट यहाँ पर कहाँ पर है, तो यहाँ पर है। तो उस वाले क्वेश्चन के अंदर हम क्या करते थे, सपोज करो प्रीवियस स्मॉलर निकालना है इस वाले एरे के लिए, तो यहाँ पर मैं रखता हूँ प्रीवियस स्मॉलर और यहाँ पर रखता हूँ मैं नेक्स्ट स्मॉलर, ठीक है। तो प्रीवियस स्मॉलर और नेक्स्ट स्मॉलर निकाल के देखते हैं जरा इन दोनों के लिए। तो पहले क्या होता था, हम प्रीवियस स्मॉलर में रखते थे एलिमेंट्स को, ठीक है। एलिमेंट्स की जगह हम इंडेक्स को रख लेंगे, ठीक है। तो एलिमेंट्स ना रख के मैं इंडेक्स रख लूंगा। तो इससे पहले कोई इंडेक्स है नहीं, माइनस वन। इससे छोटा कोई है नहीं, माइनस वन। इससे छोटा माइनस वन, इससे छोटा है वन, लेकिन मैं वन नहीं लिखूंगा, मैं वन की इंडेक्स को लिखूंगा। वन की इंडेक्स है टू, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा टू। सिमिलरली इससे छोटा वो ये रहा, इसकी इंडेक्स है थ्री, ठीक है। इससे छोटा ये है, इसकी इंडेक्स है टू। इससे छोटा भी यही है, इसकी इंडेक्स है टू। इससे छोटा ये है, इसकी इंडेक्स है सिक्स। और इससे छोटा ये है, इसकी इंडेक्स है टू। तो ये हमारी प्रीवियस स्मॉलर इंडेक्स मैंने यहाँ पर स्टोर कर लिया। सिमिलरली नेक्स्ट स्मॉलर एलिमेंट देखते हैं यार, तो इससे छोटा नेक्स्ट कहाँ पर मिलने वाला, तो यही मिल रहा है, इसकी इंडेक्स है वन। इससे छोटा है ये रहा, इसकी इंडेक्स है वन। इससे छोटा आ, कहीं भी नहीं है, तो उसकी इंडेक्स हम डालेंगे। तो इस, इससे छोटा कहीं भी नहीं मिल रहा ना हमें, तो ऐसा करते हैं कि नाइन्थ पोजीशन पर मान के चलते हैं कि एक माइनस वन रखा हुआ है, ठीक है। तो किसी भी एलिमेंट से छोटा हमें वहां मिल जाएगा। तो वन है तो वन से छोटा कहाँ पर है, नाइन्थ इंडेक्स पे प्रेजेंट है। नाइन्थ एलिमेंट है नहीं, हमें पता है, लेकिन यहाँ पर रख लेते हैं यार, क्योंकि ये हमारी कैलकुलेशन को करने में आसान रहने वाला है। मैं हम माइनस वन लिख दूंगा तो उससे हमारी कैलकुलेशन में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। तो मैं चाहता हूँ एक बिना इफ एल्स कंडीशन के हमारी कैलकुलेशन बहुत ईजी हो जाए, तो उसके लिए मैं ये कर रहा हूँ, आपको बाद में समझ में आएगा, ठीक है। उसके बाद अगले एलिमेंट चलते हैं, तो इससे छोटा एलिमेंट यहाँ मिल रहा है, ठीक है, इंडेक्स है फाइव। और इससे छोटा एलिमेंट भी यही मिल रहा है, इंडेक्स है फाइव।
इससे छोटा एलिमेंट सिक्स इंडेक्स पे मिल रहा है, इससे छोटा एलिमेंट कहीं नहीं है तो नाइन, इससे छोटा एलिमेंट एट्थ पे है और इससे छोटा भी कहीं नहीं है तो नाइन। तो मैंने प्रीवियस स्मॉलर और नेक्स्ट स्मॉलर यहाँ पर डाल दिया हर एक एलिमेंट के लिए। तो अब हमें पता है कि किसी भी एलिमेंट के लिए मुझे कहाँ तक चलना है और उसके बाद एरिया निकालना है, तो एरिया निकालने का फॉर्मूला तो और ही आसान है। एरिया कैसे निकाल सकते हो आप किसी भी इंडेक्स के लिए, आप निकालोगे उस इंडेक्स का नेक्स्ट स्मॉलर क्या है माइनस उस इंडेक्स का प्रीवियस स्मॉलर क्या है, ये निकाल लिया। उसके बाद एक माइनस वन और कर दोगे आप, मल्टीप्लाई बाय उस इंडेक्स पे ए हाइट क्या है, मल्टीप्लाई बाय ए आई। तो इस तरीके से आप एरिया निकाल सकते हो, हर एक इंडेक्स के लिए एरिया निकालो और जहां से भी आपका ये मैक्सिमम निकल के आता है वो आपका आंसर होगा। तो आपको अगर प्रीवियस स्मॉलर निकालना है और नेक्स्ट स्मॉलर निकालना है तो इसके लिए तो हमने ऑलरेडी कोड देखा हुआ यार, ये आपका काम करता है बिग ऑफ एन के अंदर। सिमिलरली ये भी बिग ऑफ एन में काम करेगा। तो आपने बिग ऑफ एन में ये निकाल लिए और यहाँ पर आपका स्पेस भी यूज होगा क्योंकि आप स्टैक यूज करोगे तो एक स्पेस भी यूज होगा। और उसके बाद आप एक और लूप चलाओगे, एक और फॉर लूप जिसके अंदर आप ये वाले कैलकुलेशन करोगे तो वो भी अगेन बिग ऑफ एन लगने वाला है। तो three times big of N जो है वो आपकी overall big of N time complexity निकल के आने वाले। तो आपका यही बिग ऑफ एन में इस तरीके से हो जाएगा। तो आपको दिख रहा होगा कितना ईजी है। आपने ये दो फॉर लूप नहीं लगाए, आपने एक ही फॉर लूप लगाया। और एक जो क्वेश्चन हमने पहले ही किया हुआ था विच वॉज प्रीवियस स्मॉलर और नेक्स्ट स्मॉलर, मैंने बताया था ना आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो, आपके आगे आने वाले क्वेश्चंस में वो यूज होगा। तो यहाँ पर वो ऐसे यूज हो रहा होता है। अभी और भी हम देखेंगे उसके यूजेस को, टेंशन मत लो, ठीक है। तो जरा इस एरिया वाले फॉर्मूले को लगा के देख लेते हैं हर जगह कि क्या क्या आ रहा है आपका। तो next smaller minus previous smaller minus one multiply by A I, तो one minus minus one which is two minus one which is one multiply by four which is four. इसके लिए करते हैं तो one minus minus one which is two, two minus one which is one multiply by two which is two. अच्छा, मैंने यहाँ पर एक अपडेट किया यार कि आपका जो नेक्स्ट स्मॉलर होगा इस एलिमेंट के लिए वो ये वाला एलिमेंट है, राइट, और इसकी इंडेक्स है टू, इसलिए यहाँ पर टू आएगा। तो पहले मैंने वन लिखा हुआ तो अब यहाँ पर टू लिख दिया। अब इसके लिए देखते हैं तो two minus minus one which is three minus one which is two, two multiply by two which is four, तो इसके लिए आपका आ रहा है एरिया फोर। इसके लिए चला के देखते हैं तो इसके लिए होगा आपका nine minus minus one which is ten, ten minus one which is nine multiply by one which is nine, तो वन वाली लेंथ के लिए आपका आ रहा है नाइन। सिमिलरली इसके लिए चला के देखते हैं तो ये हो जाएगा आपका five minus two which is three minus one which is two multiply by five which is ten, तो यहाँ से आपका टेन। इसके लिए चला के देखते हैं तो ये हो जाएगा five minus three which is two minus one which is one multiply by six which is six, तो यहाँ से आपका सिक्स। इसके लिए चलाते हैं तो ये हो जाएगा six minus two which is four minus one which is three, three multiply by three होगा आपका नाइन। इसके लिए देखते हैं तो nine minus two which is seven, seven minus one which is six multiply by two which is twelve. यहाँ से आपका आएगा eight minus six which is two, two minus one which is one multiply by four which is four, और यहाँ से आपका आएगा nine minus two which is seven minus one which is six multiply by two which is twelve. तो आपका देख रहे हो हर जगह के लिए आपका आंसर आ गया कि हर इंडेक्स के लिए आपका वो इंडेक्स अगर हाइट होती तो उसके लिए कितना लंबा रेक्टेंगल निकल सकता था। तो वह वही है जो हमने पहले देखा था कि थ्री बाई थ्री के लिए नाइन आ रहा है, फाइव बाई फाइव के लिए आपका यहाँ पर टेन आ रहा है, अगर सिक्स बाई वन का देखें तो सिक्स आ रहा है। सिमिलरली अगर टू बाई सिक्स का देखें तो यहाँ पर ट्वेल्व आ रहा है दो जगह पर, क्योंकि यहाँ पर ये दोनों जगह ट्वेल्व टू टू है।
तो यही आपका फॉर्मूला रहने वाला है। इसी फॉर्मूले से हम बहुत ही इजीली इसे कोड कर सकते हैं। तो मैं जरा कोड भी करके बताता हूँ कि कैसे होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसे कोड भी कर दिया, बहुत ही सिंपल सा कोड है, आप लोगों को दिख रहा होगा। एक हमने बनाया प्रीवियस स्मॉलर, एक हमने बनाया नेक्स्ट स्मॉलर, और इसके लिए मैंने दो फंक्शन बनाया, ठीक है। तो मैंने प्रीवियस स्मॉलर वाला फंक्शन तो यहाँ पर बना दिया है, नेक्स्ट स्मॉलर वाला फंक्शन आप चाहो तो खुद बना सकते हो इसी का यूज़ करके। और कैसे बनाया मैंने, तो ये वाला यार हमने वैसे लॉजिक देख लिया था, इससे लास्ट टू लास्ट वाली वीडियो के अंदर हमने ये वाला लॉजिक ऑलरेडी देखा हुआ है। सेम क्वेश्चन क्या हुआ था हमने प्रीवियस स्मॉलर वाला, और उसके अंदर जो था, जो हम रिटर्न कर रहे थे, जो एरे हम फाइनली रिटर्न, रिटर्न कर रहे थे या जो प्रिंट कर रहे थे हम फाइनली जो एरे, वो था आपकी एक्चुअल इंडेक्स की वैल्यू, ठीक है। उस इंडेक्स पर क्या वैल्यू है उस एरे के अंदर। यहाँ पर जो हम वैल्यू रिटर्न कर रहे हैं वो हम उस इंडेक्स को रिटर्न कर रहे हैं, बस ये फर्क है, बाकी पूरा का पूरा सेम है, ठीक है, बाकी पूरा का पूरा सेम है। कैसे काम कर रहा है जरा देखते हैं। तो प्रीवियस स्मॉलर नाम से मैंने एक एरे बनाया, एक फिर मैंने स्टैक बनाया यहाँ पर, stack S equals to new stack करके बनेगा ये। उसके बाद एक फॉर लूप चलाएंगे हम जीरो से लेकर एन तक पूरा का पूरा, और हर एक एलिमेंट के लिए चेक करेंगे कि क्या अभी हमारा स्टैक एम्प्टी है। अगर हमारा स्टैक एम्प्टी है ऑलरेडी तब तो हम यहाँ से बाहर निकल जाएंगे, और अगर स्टैक एम्प्टी है तो हम रिटर्न, माइनस वन डाल देंगे उस करंट, करंट इंडेक्स के लिए। अगर स्टैक एम्प्टी नहीं है तो तब तक हम उस स्टैक में से एलिमेंट्स को निकालते रहेंगे जब तक हमें इससे छोटा, इस करंट एलिमेंट से छोटा एलिमेंट ना मिल जाए, ठीक है। तो जब तक हमें इससे करंट एलिमेंट से छोटा एलिमेंट नहीं मिल जाता तब तक हम निकालते चलेंगे। अगर दिख रहा है हमें कि अच्छा टॉप वाला एलिमेंट बड़ा है, ठीक है, तो इस एलिमेंट को बाहर निकालो। और जैसे ही टॉप वाला एलिमेंट बड़ा नहीं होता, छोटा होता है, वैसे हम स्टैक से बाहर निकलते हैं। अगर स्टैक एम्प्टी है तो माइनस वन डाल देते हैं, अदरवाइज वो ये जो एलिमेंट हम यहाँ पर डाल रहे हैं ना, जो एलिमेंट पुश कर रहे हैं, वो हम इंडेक्स पुश कर रहे हैं, देख रहे हो, एलिमेंट पुश नहीं कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर हम एस डॉट पीक करके इंडेक्स हमें मिलेगी वहाँ पर, और उस इंडेक्स को हम डाल रहे होंगे इस पी एस के अंदर, और फाइनली उस इंडेक्स को हम रिटर्न कर रहे हैं। अगर लॉजिक आपको और अच्छे से समझना है तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आपको नेक्स्ट, लास्ट टू लास्ट वाली वीडियो जाके जरूर देख लेना, ठीक है, वहाँ पर आपको ये वाला लॉजिक पूरा समझ में आ जाएगा। उसके बाद आप इसी तरीके से एक नेक्स्ट स्मॉलर बना सकते हो। नेक्स्ट स्मॉलर के लिए सेम होगा, बस यहाँ पर ग्रेटर देन की जगह लेस देन आ जाएगा और पीछे से आगे की साइड चल रहे होगे आप लोग। तो ये हो गया। उसके बाद आपको जो मैंने फॉर्मूला बताया था वही वाला फॉर्मूला मैंने यहाँ लिख दिया यार कि N S I minus P S I minus one multiply by A I. For every index हम ये निकालेंगे करंट, और एक हमने मैक्सिमम आंसर बना रखा है, maximum answer equals to math dot max of this current या फिर मैक्स आंसर। तो इन दोनों में से जो भी बड़ा होगा वो हम फाइनली रिटर्न कर देंगे, ठीक है। तो अगर आप एक और एग्जांपल लेते हैं यहाँ पर, हम सपोज करो ये एग्जांपल है, तो इसके लिए सबसे पहले आपने प्रीवियस स्मॉलर निकाल लिया। तो प्रीवियस स्मॉलर क्या निकलेगा, प्रीवियस स्मॉलर निकलेगा थ्री के लिए होगा माइनस वन, वन के लिए होगा माइनस वन, टू के लिए होगा वन, ये ठीक है, ये zero one two three index डाल रहा हूँ मैं, ये पोजीशन वन डाल रहा हूँ, ठीक है, एलिमेंट वन नहीं डाल रहा, इंडेक्स वन डाल रहा हूँ, और इसके लिए होगा टू। तो ये टू एलिमेंट नहीं है यार, टू इंडेक्स है, ये बाय चांस बाय कॉन्सिडेंस हो गया कि टू एलिमेंट भी यहाँ पर डल रहा है, ये आपकी एक्चुअली इंडेक्स चल रही है। सिमिलरली जो नेक्स्ट स्मॉलर होगा वो क्या होगा, तो थ्री के लिए होगा वन, ठीक है, आ, ये वाली इंडेक्स वन, इसके लिए होगा हमारा कोई भी छोटा एलिमेंट नहीं है तो यहाँ पर हम डाल देंगे फोर, ठीक है, फोर्थ इंडेक्स डाल देंगे यहाँ पर।
सिमिलरली इसके लिए भी कोई छोटा नहीं है तो फोर डालेंगे, इसके लिए भी इसके भी छोटा कोई एलिमेंट नहीं है तो नेक्स्ट स्मॉलर में हम फोर डालेंगे। फोर हम तब डाल रहे हैं जब इससे छोटा कोई नहीं है राइट साइड में। इस तरीके से हमारे पास ये आ गया। अब उसके बाद जरा यहाँ पे चलते हैं, पहले इंडेक्स के लिए चलते हैं। तो पहले इंडेक्स के लिए जीरो के लिए हम चेक करते हैं कि क्या एरिया आ रहा है, तो करंट निकालते हैं। करंट होगा हमारा one minus minus one which is two minus one which is one multiply by three, ठीक है। तो यहाँ से हमें मिल रहा है थ्री। फिर हम देख रहे हैं मैक्सिमम आंसर या फिर करंट में से बड़ा कौन सा है, तो मैक्सिमम आंसर अभी हमारा जीरो था, करंट हमारा थ्री है, तो बड़ा कौन सा है, तो बड़ा है हमारा थ्री, तो मैक्स हमारा हो गया फिलहाल के लिए थ्री। अगले एलिमेंट पे चलते हैं, तो इसके लिए देखते हैं क्या आता है। तो हो जाएगा four minus minus one which is five minus one which is four, four multiply by one which is four, ठीक है। तो फोर आ रहा है और मैक्सिमम कौन सा है, करंट है हमारा थ्री और हमारा करंट है हमारा फोर, मैक्स है हमारा थ्री, थ्री और फोर में बड़ा है फोर, तो फोर हो जाएगा यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर चल के देखते हैं तो यहाँ के लिए क्या आ रहा है, तो यहाँ के लिए आ रहा है हमारा four minus one which is three multi minus one which is two, two multiply by two which is four, ठीक है। तो ये टू बाई टू वाला आ रहा है और फोर ऑलरेडी है तो इसको हम अपडेट नहीं करेंगे। इसके लिए चेक करते हैं क्या आ रहा है, तो four minus two which is two minus one which is one, one multiply by four which is this वाला एरे, तो यहाँ से हमें आ रहा है फोर, तो इसको हम अपडेट नहीं करेंगे, तो मैक्सिमम आ रहा है हमारा फोर। ऑलराइट, तो इस तरीके से हमारा यहाँ से आंसर फोर आ रहा है। बहुत ही सिंपल सा था यार। यहाँ पर आपको नेक्स्ट स्मॉलर निकाला है तो नेक्स्ट स्मॉलर भी आप इसी तरीके से कोड कर सकते हो अपना। और जब आपको राइट साइड में कोई एलिमेंट ना मिले तो उस टाइम पर याद रखना कि इंडेक्स जो जो इस एरे की लेंथ है प्लस वन वाली जो इंडेक्स है वो आपको यहाँ पर डालनी है, ठीक है। माइनस वन मत डाल देना, वरना फिर आप कोई if else वाली कंडीशन चेक करनी पड़ेगी, अगर राइट साइड में माइनस वन है तो फिर किस तरीके से हैंडल करना है उसे, ठीक है। तो उस वाली हैंडलिंग से बचने के लिए मैंने यहाँ पर एंड में जो एंड इंडेक्स है वो डाल दिया, ठीक है। एंड में आपकी फोर्थ इंडेक्स है जो कि है नहीं इसके अंदर, वो मैंने यहाँ डाल दिया। तो ये क्वेश्चन यहीं तक था। इसके बाद हम आने वाली वीडियोस में कुछ और भी क्वेश्चंस कर रहे होंगे स्टैक के ऊपर। ये वाली वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक कर देना। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, चलते हैं इसके साथ, बाय बाय।